दोस्तों, लगातार खबरें आ रही हैं कि टोयोटा भारत में अपनी क्रॉसओवर SUV रश को लॉन्च करने की योजना बना रहा है। वहीं अब टोयोटा ने पुष्टि भी कर दी है कि वो अपनी ये कार भारत में लॉन्च करेगा। रश को बेबी फॉर्च्यूनर भी कहा जाता है और पाकिस्तान, फिलीपींस और थाईलैंड में ये कार पहले से ही मौजूद है। टोयोटा रश 1997 से जापानी ऑटोमोबाइल निर्माता टोयोटा द्वारा निर्मित एक मिनी SUV है, जो कि पहली पीढ़ी को लॉन्च किया गया था। एक टोयोटा रश का जो 2022 मॉडल है, वो 2017 में पेश की गई तीसरी पीढ़ी का ही हिस्सा है। इसमें एक आकर्षक बाहरी आवरण के साथ एक बहुत ही बढ़िया इंटीरियर भी आपको मिल रहा है और इसमें जो स्टेयरिंग आपको मिलेगा वो बहुत ही ज्यादा हल्का महसूस होगा। तो चलिए देर नहीं करते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप भी टोयोटा के फैन हैं तो अभी से वीडियो पर एक लाइक तो जरूर बनता है। साथ ही हमारे चैनल Real Auto News को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही लेटेस्ट ऑटो न्यूज मिस ना करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। वेल फ्रेंड्स, ये दो ट्रिम्स में अवेलेबल रहने वाली है जो कि एसटीडी और जीएल है। दोनों में 1.5 लीटर का इंजन और आरडब्ल्यूडी ड्राइव ट्रेन भी इसमें मिलेगा। खबरों की माने तो न्यू जनरेशन की रश को 2017 में लॉन्च किया गया था। वहीं भारत में लॉन्च होने वाली रश के फीचर में कुछ चेंजेस भी किए जाएँगे और नए फीचर्स के साथ इसमें काफी ज्यादा फीचर्स आपको इसमें देखने मिलेंगे। रश असल में दाइहैत्सु टेरियोस का रीबैज वर्जन है, जिसे टीएनजीए यानी टोयोटा न्यू ग्लोबल आर्किटेक्चर पर बनाया जाएगा। इस प्लेटफॉर्म पर सिडॉन, टोयोटा कैमरी समेत दूसरी कारों को भी बनाया गया है। टोयोटा रश SUV के इंजन की सबसे पहले अगर बात कर लेते हैं तो इसमें two N R V E one point five litre dual V V T I four cylinder petrol engine मिलने वाला है, जो कि 6000 आरपीएम पर 105 बीएचपी की पार और 4200 आरपीएम पर 136 एनएम का टॉर्क देता है। वहीं इसमें 4 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का फीचर भी दिया गया है और भारत में लॉन्च होने वाली रस में यारिस का 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन इसमें शामिल हो सकता है, जो कि 106 बीएचपी की पार और 140 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करेगा। रश की टक्कर की अगर हम बात करें तो पहले से ही मौजूद Hyundai Creta, Nissan Kicks, Mahindra XUV 500 और टाटा हैरियर के लोअर वेरिएंट से इसकी जो टक्कर है वो रहने वाली है। वहीं अपकमिंग किया SP2i यानी कि किया सेल्टोस से भी इसकी कड़ी टक्कर रहेगी। उम्मीद तो ये भी जताई जा रही है कि यहाँ रस का 7 सीटर वर्जन लॉन्च किया जाएगा, यानी कि ये प्रॉपर SUV लॉन्च की जाएगी। रश के इंटरनेशनल वर्जन में LED headlights, LED DRL, 17 inch का डुअल टोन व्हील, 7 इंच का touch screen infotainment system, 6 speakers, 4 camera के साथ panoramic view monitor, keyless entry, push button start, Toyota का ऑटो टैग और सिक्स एयरबैग जैसे फीचर्स शामिल हैं। उम्मीद ये लगाई जा रही है कि भारत में लॉन्च होने पर इससे भी अपडेटेड वर्जन्स, इससे भी अपडेटेड फीचर्स इसमें शामिल किए जाएँगे। इसके अलावा ऑटो इमरजेंसी ब्रेकिंग सिस्टम इसमें रहेगा, व्हीकल स्टेबिलिटी कंट्रोल रहेगा, रेड क्रॉस ट्रैफ़िक अलर्ट रहेगा, एबीएस, ईबीडी, ब्रेक असिस्टेंट और पेड मिस ऑपरेशन कंट्रोल का भी फीचर इसमें शामिल रहेगा। अब इसकी लंबाई चौड़ाई की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसकी लंबाई 4435 mm, चौड़ाई सोलह mm और ऊंचाई 1705 mm है। वहीं इसका व्हील बेस छब्बीस mm और ग्राउंड क्लियरेंस 220 mm रहेगा। महिंद्रा XUV 500 का ग्राउंड क्लियरेंस 200 mm के आसपास है। हालाँकि लंबाई में XUV 500 rush से लंबी रहेगी, जबकि वर्तमान में मौजूदा Hyundai Creta की लंबाई में रश से थोड़ी सी छोटी है, यानी कि क्रेटा से लंबी होगी और 500 से थोड़ी सी छोटी रहेगी ये कार, और इसका व्हील बेस भी थोड़ा सा कम रहने वाला है। हालाँकि नई आने वाली क्रेटा की लंबाई जो है वो इससे ज़्यादा रहेगी। रश का जो बूट स्पेस है वो 217 लीटर है, जिसे सीट को फोल्ड करके 514 लीटर तक बढ़ाया जा सकता है। लॉन्चिंग की अगर हम बात करें तो टोयोटा भारत में रश की जो लॉन्चिंग है वो 2023 की शुरुआत तक कर सकती है। और अब कीमत की भी बात कर लेते हैं तो भारत में इसकी कीमत तीन लाख पच्चीस हजार से शुरू होकर तीन लाख नब्बे हजार रुपए तक रखी जा सकती है। आपको ये गाड़ी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे कर दीजिए शेयर और चैनल को कर दीजिए subscribe. Thank you for watching.